जय हिंद defence aspirants, welcome back to Target Defence Academy. So finally हमारा ट्वेंटी डे है और फिर से वही बात मैंने बोली, सिर्फ सिक्स डेज बचे हैं आपका बे, बेसिक जो बचा हुआ था वैकैब उसको कंप्लीट करने के लिए। Then it is more than enough. अगर आपने ये सीरीज नहीं देखी है तो प्लीज़ इसको जल्दी से जल्दी देख लीजिए, because this is more than enough which can be asked in your CDS examination और NDA एग्जामिनेशन और more to the extent in AFCAT even. ठीक है, तो AFCAT का जैसे कि एडमिट कार्ड ऑलमोस्ट रिलीज ही होने वाला है या हो गया होगा, ऑब्वियस सी बात है, तो आप उसके हिसाब से अपनी प्रिपरेशन अब स्टार्ट कर दीजिए। ऐसा नहीं है कि आप दस दिन पहले बैठो, ठीक। तो without making any wastage of time we are going to start with our first question, जो कि आप सबको पता है कि हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तो हमारा बेसिक क्वेश्चन जो आज है वो है, अब ये देखते हैं, ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है क्योंकि ये वर्ड थोड़ा सा नया है, his truancy is detrimental. अभी हमने कहाँ तक अल्फाबेट किए हैं, कल हमने टी कर लिया था, आज हमें एस करना है because वो ड्रॉप हो गया था बीच में, ठीक है। चले, his truancy is detrimental है और इसमें हमें जो फाइंड आउट करना है वो है nearest in meaning, first thing which we have to keep in mind. Next question in front of is he is maleficent person, ठीक। अब इस क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जाए कि आपको बताना है इसका similar meaning, that is synonym. अगर हम इसको बहुत ध्यान से देखें तो लॉयल्टी, अगर हम नहीं पता, हमें बिल्कुल वर्ड के बारे में नहीं पता, लेकिन हम थोड़ा बहुत अगर लिंक लगाएं, बेसिक अप्रोच लगाएं जिसको हम गेस वर्क कहते हैं, तो हम ये देखेंगे लॉयल्टी की बात की जाए, इंटीग्रिटी की बात की जाए, ऑनेस्टी की बात जाए, तीनों चीज़ें पॉजिटिव हैं और एक ही सिमिलर मीनिंग दे रही हैं। तो अगर तीनों चीज़ें सिमिलर मीनिंग दे रही हैं और कोई एक ही वर्ड है जो अलग मीनिंग दे रहा है तो होपफुली आंसर वही होगा, क्योंकि वरना तीनों हो सकता था, है ना। तो चलिए अब इसमें आंसर देख लेते हैं। Answer for this question will be absenteeism. अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्या कह रहा है कि ऊपर से बोला जा रहा है डेट्रीमेंटल, तो ना ही लॉयल्टी डेट्रीमेंटल होती है यानी बुरी होती है, ना ही इंटीग्रिटी बुरी होती है और ना ही ऑनेस्टी बुरी होती है, ठीक है। तो ये तीनों तो पॉजिटिव वर्ड है, तो ये वैसे भी आंसर नहीं हो सकता। तो बुरा क्या हो सकता है, एब्सेंटिज्म, तो जो कि हमारा आंसर है। ये गेस वर्क था, कंप्लीटली गेस वर्क, ओके। चलिए नेक्स्ट वर्ड है he is a maleficent person. मैंने आपको पहले बताया था जहाँ पे वर्ड एम ए एल आता है वो नेगेटिव हो जाता है। यहाँ पे आपको तीन वर्ड दिए हुए हैं, अब सेम वही कॉन्सेप्ट इसमें भी लगना है, ज़्यादा सोचना ही नहीं है। जनरस एक पॉजिटिव वर्ड है जिसका मतलब होता है वेरी काइंड, then Canning एक वर्ड आ रहा है, क्रिमिनल आ रहा है, फ्रेंडली आ रहा है। फ्रेंडली, जनरस, ये दोनों पॉजिटिव वर्ड हो गए। Criminal is a negative word और कर्निंग मतलब होता है जिद्दी या किसी भी तरह से अपने मोटिव को कर लेना, हासिल कर लेना, है ना। तो यानी कि ये तीनों फिर पॉजिटिव नेगेटिव, इसमें थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है कि हम कैसे करें। तो now let's see कि इसका मीनिंग क्या था और इसका आंसर क्या होना चाहिए था। हालांकि आंसर दोनों के मैंने आपको बता दिए हैं, इसका कर्निंग होगा और उसका एब्सेंटिज्म होगा, बट फिर भी हम देख लेते हैं कि कॉन्सेप्ट के हिसाब से कैसे सॉल्व होगा, है ना, क्योंकि बिना कॉन्सेप्ट के तो कोई भी नहीं कर सकता। चलो अब बेसिक अप्रोच कहते हैं, his truancy is detrimental. तो ट्रुएंसी मतलब होता है जब हम किसी चीज को कैसे करते हैं, बेसिक सी बात है, किसी चीज को हम कैसे कर रहे हैं।
अनइंटेंशनल कर रहे हैं, यानी कि अनजस्टिफाइड है, मतलब इसको तो किसी भी तरह से जस्टि, अब देखिए मतलब दोनों है, बट आपके लिए ये वाला मतलब नहीं होगा, आपके लिए मतलब ये वाला है, अनजस्टिफाइड है मतलब इसकी जो एब्सेंटिज्म है वो तो बहुत ज़्यादा अनजस्टिफाइड है। तो अनजस्टिफाइड क्या हो सकती है? लॉयल्टी अनजस्टिफाइड हो नहीं सकती, इंटीग्रिटी अनजस्टिफाइड हो नहीं सकती, ऑनेस्टी अनजस्टिफाइड हो नहीं सकती, बट एब्सेंटिज्म एक अनजस्टिफाइड चीज़ हो सकती है, है ना। अब आते हैं नेक्स्ट पे, मैलेफिशिएंट पर्सन दिया तो मैलेफिशिएंट मतलब कोई बुरा या हार्मफुल एक्ट करना, किसी भी तरह का कोई बुरी या हार्मफुल एक्ट करने को हम मैलेफिशिएंट बोलते हैं। तो फ्रेंडली तो कतई ही नहीं हो सकता क्योंकि ये तो पॉजिटिव वर्ड है। क्रिमिनल हो सकता था या जेनरस हो सकता था, हमने पहले भी ये बोला, यानी कर्निंग हो सकता था। जेनरस तो पॉजिटिव है तो ये तो नहीं होगा। अब इन दोनों में जब हम देखेंगे तो हमारा आंसर क्या जाएगा, कर्निंग। कर्निंग का मतलब क्या होता है कि अपने सिर्फ अपने काम को, अपने मोटिव को हासिल करने के लिए आप किसी को भी धोखा दे सकते हो, तो ये एक बुरी चीज है। अब इस पे बहुत ध्यान देना बेटा, अगर आप इस क्वेश्चन को देखो तो इसका एक्चुअल मीनिंग नहीं है, मैलेफिशिएंट तो सिर्फ कह रहा है कोई हार्मफुल चीज, लेकिन उसकी नियरेस्ट जा रहा है ना, नियरेस्ट मतलब नियर बाय, कर्निंग का मतलब भी तो यही है कि आप किसी को धोखा देके कुछ पाना चाहते हो, तो वो तो पॉजिटिव चीज कभी नहीं हो सकती, तो नेगेटिव हो गई। प्लस इसमें क्रिमिनल क्यों नहीं आया, क्योंकि क्रिमिनल अपने आप में एक वर्ड है जो सफीज करता है और ये पर्सन को क्या कर रहा है, पर्सन मतलब क्वालिटेटिवली बता रहा है। तो मैलेफिशिएंट जो है एडजेक्टिव है, उसकी रिप्लेसमेंट एक एडजेक्टिव ही हो सकता है, ठीक है। चलो अब आते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन दिया हुआ है, सेम है टॉपिक, वही चीज। अब हमें करना क्या है, एंटोनिम करना है। एंटोनिम में हमें रिस्पॉन्स के अपोजिट, मतलब जो भी हमें पर्टिकुलर वर्ड अंडरलाइंड होता है उसके हम अपोजिट आंसर देखते हैं, ठीक। अब इसमें दे रहा है his deeds are retrogressive result, ठीक है, रेट्रोग्रेड रिजल्ट दे रही है, तो मतलब उसके जो डीड्स हैं उसके मतलब जो उसने किया है उसका रेट्रोग्रेड रिजल्ट उसको मिला है। रेट्रो वर्ड अपने में हमेशा पिछली तरफ दिखाता है। जब मैंने आपको पढ़ाया है तो आपको मैंने ये बात बताई है कि रेट्रो हमेशा पीछे की तरफ की चीज़ों को बयान करता है। तो रेट्रो अगर पिछली चीज़ है तो नेगेटिव तो मतलब हो नहीं सकता। रिट्रीटिंग का भी कोई नहीं, रिवर्स तो मैंने बता ही दिया पिछली चीज़ें, तो ये आपका सिनोनिम हो सकता था, ठीक है, लेकिन ये एंटोनिम नहीं हो सकता। तो एंटोनिम क्या हो जाएगा, प्रोग्रेसिव। इसको मैंने आपको जब वोकैब बूस्टर कराया था तब भी मैंने ये वाला क्वेश्चन आपको करा रखा था, ठीक है। चलो अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, he is always offers a palatable solution. ये जब मैंने वोकैब कराई है ना, जिस दिन मैंने पी अल्फाबेट कवर किया है उस दिन मैंने अल्फाबेट कराया है, प्लस आपके पहले भी ये पेपर में आ चुका है, तो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। क्या क्या रहा है, he always offers palatable solution, वो हमेशा पैलेटेबल सोल्यूशन देता है। तो पैलेटेबल का मतलब क्या हुआ, अब देखो पैलेटेबल का मतलब जनरल अगर आप पढ़ोगे ना तो वो टेस्ट के सेंस में जाएगा कि जिसका टेस्ट अच्छा हो या जो चीज़ अच्छी हो, बट दोनों तरह से जाता है, यानी जिस चीज़ का टेस्ट अच्छा है वो चीज़ आप एक्सेप्ट कर सकते हो, वो आपको ऑब्वियसली एडोर करेगी, वो आपको अच्छी लगेगी, तो वही चीज़ है। तो यानी कि एग्री कर सकते हो, this could have been the answer, acceptable कर सकते हो, this could have been the answer, नहीं this can not be the answer because ये तो इसका एग्जैक्ट मीनिंग हो गया, तो ये तो इसका सिनोनिम चला जाएगा। हमें अपोजिट बोलना है कि जो चीज़ हमें अच्छी नहीं लगती, जिसका टेस्ट नहीं अच्छा है, वो क्या होगी, प्लेजेंट भी नहीं होगी, तो ये भी इसका सिनोनिम जा सकता था, लेकिन ये अकेला क्या जाएगा, एंटोनिम जाएगा, तो this will be the answer, है ना।
उसी तरह यहाँ से मैंने बताया था प्रोग्रेसिव होगा, क्योंकि ये तीनों वर्ड जो है बिल्कुल भी रिलेट ही नहीं कर रहे, तो जहाँ रिलेट नहीं कर रहे वहाँ उस बात को सोचना ही नहीं है, उस बात को तुरंत दिमाग से निकाल के उसको साइड करना है ना। चलो अब आते हैं नेक्स्ट पे। जैसे हम नेक्स्ट पे आएंगे, नेक्स्ट हमसे क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है वोकैब बूस्टर का। वोकैब बूस्टर में बड़ी इंटरेस्टिंग चीज बोली गई है। वोकैब बूस्टर में हमारे पास दो वर्ड आए हैं। देखो जो भी मैं करा रही हूँ, आई कैन चैलेंज यू, आपका सेवेंटी नहीं नाइन्टी परसेंट पेपर इसमें से फंस जाएगा वोकैब का। नाइन्टी परसेंट एक्यूरेसी, टेन परसेंट का एक डिफ्लेक्शन हर कोई देता है, कोई भी इतना एक्यूरेट नहीं है, लेकिन नाइन्टी परसेंट चीज़ें इसमें से आ जाएंगी। ठीक, एक्सप्लिसिट वर्ड दिया हुआ है और एक्सप्लिसिट के साथ आपको दिया हुआ है कौन सा वर्ड, डिलीजेंट। दोनों बहुत सिंपल वर्ड है। एक्सप्लिसिट मैंने पहले ही बताया है, है ना क्लास। एक्सप्लिसिट का मतलब क्या होता है? एक्सप्लिसिट का मतलब होता है जब हम खुल के सामने से कोई चीज़ कहते हैं, यानी क्लियर करके बोले तो कॉशियस नहीं होगा, ऑब्वियस है। एक्सप्लिसिट मतलब जो चीज़ बयां अपने आप करी, जैसे मैंने बोला it is explicitly seen that students are very serious for NDA because they are viewing this channel. ठीक है, एक बेसिक एग्जांपल दूं तो उसी तरह से गया कि एक्सप्लिसिट मतलब जो बयां कर रही है ऑलरेडी है, तो ये क्या हो जाएगा, ऑब्वियस उसका सिनोनिम हो जाएगा। फिर हमसे पूछा गया डिलीजेंट। डिलीजेंट मतलब होता है, पहले भी मैं करा चुकी हूँ, जब मैंने आपको कैप्सूल कराया था तो उसमें वर्ड कराया हुआ है। डिलीजेंट का मतलब होता है हार्ड वर्किंग, तो जो हार्ड वर्किंग होता है, ठीक है। अब इसमें अगर आप ध्यान से देखो तो इंटेलिजेंट नहीं हो सकता, ठीक है, एनर्जेटिक नहीं हो सकता, मॉडेस्ट नहीं हो सकता, क्या हो जाएगा, इंडस्ट्रियस, क्योंकि इंडस्ट्रियस क्या है, डिलीजेंट का क्या है, सिनोनिम है, ठीक है। इंडस्ट्री से मैंने आपको याद कराया था कि इंडस्ट्री मतलब क्या होता है, जहाँ इंडस्ट्री होती है तो वहाँ मेहनत करनी होती है, मेहनत करने के लिए लेबर्स चाहिए होते हैं, तो लेबर चाहिए होता है, इसीलिए इंडस्ट्री से लेबर यानी लेबरियस से आप इससे लेबरियस याद कर लोगे, है ना। सिंपल हो गया, अब देखो कितना आसान से याद कर लिया, ठीक। अब चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। जैसे ही हम नेक्स्ट पे आएंगे हमारे पास फिर से एक वर्ड आ गया। अब हमें इसमें एंटोनिम बताना है। वर्ड देख लेते हैं, एंटोनिम कैसे बताना है। वर्ड दिया हुआ है हार्मनी। मुझे लगता नहीं है कि इसका वर्ड का मीनिंग नहीं आता होगा, सबको पता है हार्मनी मतलब एकजुट होकर रहना, साथ में रहना, पॉजिटिव वर्ड है, है ना। तो इसके आगे पहले पॉजिटिव लगा देते हैं। डिसएग्री करना इज नॉट अ एंटोनिम. अब देखो कंफ्यूजन होना, मेलेडी होना, कॉन्कर्ड होना। अब मैम मेलेडी तो नहीं होगा क्योंकि ये तो पॉजिटिव वर्ड है, कंफ्यूजन का कोई रिलेशन ही नहीं है, या तो डिसएग्रीमेंट होगा या कॉन्कर्ड होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डिसएग्रीमेंट। अब आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि कॉन्कर्ड का क्या आंसर होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट वर्ड आया पर्पसली। पर्पसली मतलब किसी पर्पस, किसी रीजन, किसी इंटेंशन की वजह से। तो रीजन, इंटेंशन से कोई चीज की जाती है तो हम उसे पर्पसली बोलते हैं। अब देखते हैं इसमें मतलब क्या होगा, पर्पस से किया है तो अनइंटेंशनली अगर कोई चीज की हुई है, बहुत ध्यान से देखो, पर्पसली किया तो हाफ हार्टेडली नहीं, पर्पसली करते तो हाफ हार्टेड थोड़ी ना करेंगे, पूरे दिल से करेंगे। टिमिडली, टिमिडली का कोई यहाँ पे मतलब नहीं बनता है, टिमिड वर्ड यहाँ पे रिलेशन ही नहीं था, ठीक। हेजिटेंटली, हेजिटेंटली भी करेंगे तो ऑब्वियसली पर्पस से नहीं कर रहे, लेकिन उसका हेजिटेंट से कोई एक्चुअल मीनिंग रिलेटेबल ही नहीं है। आंसर क्या हो जाएगा? अनइंटेंशनल। अनइंटेंशनल मतलब कि बिना सोचे समझे के, जैसे कहते हैं ना कि यार मैंने सोच के नहीं मारा था, मतलब मैंने इंटेंशनली तुम्हें हर्ट नहीं किया है, तो इंटेंशनली मतलब पर्पसली हर्ट नहीं किया है, मैंने अनइंटेंशनली किया है। अनइंटेंशनली मतलब आपके सामने आ गया, क्योंकि हमें क्या करना था, एंटोनिम करना था, ठीक। चलो अब नेक्स्ट पे आ जाते हैं। जैसे हम नेक्स्ट पे आएंगे हमारा वोकैब कैप्सूल आ गया। This is very very important for you, ठीक है। ट्रिवियल ये कई बार nda के पेपर में आ चुका है, मैंने आपको पहले ही बोला, nda में भी आ चुका है और CDS में भी आ चुका है। And this is very very important. Trivial मतलब क्या होता है, कोई छोटी सी बात, मैंने आपको क्वेश्चंस में भी लगाया, अगर आपने सीरीज देखी होगी ना तो आपको एकदम से याद आ जाएगा। ट्रिवियल मतलब कोई छोटी बात जिसकी इतनी वैल्यू नहीं है, ठीक है। तो ट्रिवियल वही चीज हो गई। उसी से क्या बोला है, इनसिग्निफिकेंट से ही आप समझ गए कि उतना जरूरी नहीं है। उसी से आ गया ट्रिफलिंग। ट्रिफलिंग मतलब बहुत छोटा सा मैटर है जिस पर आप ट्रिफल कर रहे हो, अननेसेसरी बात बढ़ा रहे हो। फ्रिवलेस का भी सेम मीनिंग हो गया, और वर्थलेस का तो मतलब यानी इसका तो इसका पता था, लेकिन ये जो है आपके लिए थोड़े से न्यू वर्ड हो गए, तो इसको अपने माइंड में रखना है, है ना। अब आगे एंटोनिम्स क्या क्या है, तो ऑब्वियसली बात है जो चीज़ छोटी है उसके अलावा जो चीज़ बड़ी होगी, जो चीज़ मायने रखती है वो चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगी। तो सिग्निफिकेंट पढ़ लिया, इंपॉर्टेंट पढ़ लिया, कॉन्सिक्वेंशियल, एसेंशियल भी बच्चे को पता होगा, बच्चे को इसमें दिक्कत होगी, यानी मेरे एस्पिरेंट्स को ये वर्ड थोड़ा नया लगेगा, कॉन्सिक्वेंशियल। तो कॉन्सिक्वेंशियल भी एक पॉजिटिव वर्ड है जिसका मतलब होता है एक मीनिंगफुल चीज जिसका कोई मायने निकलेगा, कोई रिजल्टेंट निकलेगा, ठीक। नेक्स्ट वर्ड आपको दिया है ट्रैंकेंट। अब मुझसे ये मत कहना कि मैम ये नहीं आया, पेंचेंट, ट्रैंकेंट, इस तरह के वर्ड्स आपसे पूछे जाते हैं, ठीक। तो जो पूछा जाता है मैं हमेशा हाईलाइट करके आपको बता देती हूँ। नेक्स्ट क्या कह रहा है, सिनोनिम क्या है, एजर्टिव, फोर्सफुल, शार्प, स्पिरिटेड। मतलब ट्रैंकेंट मतलब क्या हुआ कि अपनी बात को, जैसे मैंने ऐसे बोला आप मेरी बात नहीं समझ रहे हो, मैंने बोला आप मेरी बात नहीं समझ रहे हो, मैं ये कहना चाह रही हूँ। तो इसमें देखो दोनों में ट्विस्ट क्या आया, एक बात नॉर्मल बोली गई और एक बात में थोड़ा सा एक ऐसा बल दिया गया जिससे उस बात की जो बल है, उस बात की जो फोर्स है वो थोड़ा बढ़ गई है ना, उस चीज को बहुत प्रॉपर तरीके से प्रेजेंट किया गया, तो उसको एजर्शन, फोर्सफुल आई ना बात, फोर्सफुल मतलब इस तरह से कहना कि लोग मानने पे मजबूर हो जाएं, शार्प एकदम हिट टू द पॉइंट करना, स्पिरिटेड, स्पिरिटेड मतलब उसमें एक दम है, उसमें बात है, उसमें जान है, है ना। नेक्स्ट देखिए उसी चीज से फीबल बातें हैं। फीबल मतलब नॉट ऑफ इम्पोर्टेंस या एकदम फीबल सा कैरेक्टर है उसका, मतलब कोई कंसीडर ही नहीं कर सकता है ना, मतलब कोई बात में दम नहीं है, हल्की तरह से बात की जाइए। एम्बिगुअस, बात में क्लियरिटी नहीं है, दो बातों को एक साथ कहा जा रहा है। ये वर्ड भी इंपॉर्टेंट है, आपके पेपर में आ चुका है, मैंने दो तीन बार लगवाया भी है, ठीक है। एम्बिगुअस मतलब होता है कि दो बातों को एक साथ कहा गया। उसके बाद शैलो, शैलो मतलब ऊपर ऊपर, and then comes vacillating. This is again very important, I have made you understand this question. Vacillating का मतलब क्या हो गया कि जो बात ऊपर ऊपर कही हो जिसमें क्लियरिटी नहीं है वो वैसिलेटिंग है, ठीक है। चलो अब आ जाते हैं हम यूज ऑफ वर्ड्स पे। थोड़ा सा पेशेंस रखना, एस है, बहुत डीप डाउन है, फिफ्टी अबव वर्ड्स है, तो बहुत जल्दी जल्दी नहीं भागेंगे, मीनिंग समझ के ही आगे बढ़ेंगे, है ना। चलो अब आते हैं, तीन वर्ड्स हैं एक साथ लिखूंगी, उसके बाद स्लोवेनली दिया हुआ है, सपल दिया हुआ है एंड सैक्रिलीजियस दिया है। हम देखते हैं क्या दिया है। स्लोवेनली में क्या है, शी इज ऑफन रेप्रीमेंडेड, ये भी क्या है, एक नेगेटिव वर्ड है, मतलब डांट खाना।
ठीक, तो वो हमेशा डांट खाती रहती है हर स्लोवेनली हैबिट्स। ऑब्वियसली बात है, डांट खा रही नेगेटिव है तो स्लोवेनली भी नेगेटिव होगा। तो स्लोवेनली का मतलब अनटाइडी या केयरलेस इन वर्क, बहुत ज़्यादा केयरलेस है वर्क में, बहुत ही ज़्यादा अनटाइडी रहती है, तो दोनों की सेंस में स्लोवेनली जा सकता है, राइट। अब आपको दिया हुआ है सप्लाई। सप्लाई बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। सप्लाई, अब देखो मुझे नहीं लगता मुझे ये बताने की जरूरत है, सॉरी, सप्लाई से रिलेटेबल है, that is supple. The supple limbs of the athletes impressed everybody. Impressed कर रहा है भाई, वो इंप्रेस करने वाली चीज पॉजिटिव हो सकती है, नेगेटिव नहीं हो सकती। तो सपल कैसा वर्ड हो गया, पॉजिटिव हो गया। एंड सपल का यहाँ पे हमें मतलब क्या दिया है, फ्लेक्सिबल या प्लायंट। अब ये आपके लिए नया वर्ड है, ये तो फिर भी आपने सुना होगा। तो प्लायंट मतलब जो इंसान फ्लेक्सिबल है, यानी इतना अच्छे से वो एथलीट काम कर रहा था कि लोग उससे वो इंप्रेस हो गए उससे, है ना। उसी तरह दिया हुआ है सैक्रिलीजियस। सैक्रिलीजियस एक एडजेक्टिव की तरह यूज होता है। When we are using it over here we just have to see that what is the meaning and the essence of the sentence, right. तो अब देखिए इसमें क्या दिया है, the communal riots. Communal riot एक बहुत नेगेटिव बात है, यानी कि सांप्रदायिक दंगे हो रहे हैं, ठीक है। In the city broke out as a result of sacrilegious act of one community. Sacri एक कम्युनिटी के सैक्रिलीजियस, अभी जैसे न्यूज में आपने देखा होगा मेवात की जो बात चल रही है, वहां पे भी कुछ ऐसा ही हुआ कि कावड़ यात्रा निकल रही थी और वहां पे एक स्पॉटिंग में आ गया, इस समय बर्निंग इशू है कि वहां पे एकदम से कोई अ, ऐसी प्रोवोकेशन की गई जिसकी वजह से दोनों में अ, आपस में दंगे हो जाएं, ठीक। तो सैक्रिलीजियस उसी को बोलेंगे, मतलब दूसरे की जो रिलीजन है या दूसरे के जो रिलीजियस बिलीफ्स हैं उनको हर्ट करना, उनको पल्यूट करना। डिसिक्रेट दोबारा आया है, that's why I am saying this is very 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 important. Okay, now coming to the next section we have a few questions. फिर आते हैं सैंग्रोफॉइड, स्काउच और सैल्वेज पे। और ध्यान से देखो क्या कह रहा है, the sang froid, the sang froid of the army commander, army commander की बात की गई है, सेव्ड the check post, यानी ये तो पॉजिटिव बात है भाई, चेक चेक पोस्ट को सेव किया है, save the check post being recaptured by the enemy, यानी कि कोई अच्छा काम किया होगा ना, तो सैंगफ्रॉइड पॉजिटिव है, तो मतलब क्या है, कूलनेस या करेज, यानी जो शांति से उसने करेज दिखाई उस चीज ने कहीं ना कहीं क्या किया, उसको रिकैप्चर करने में बहुत ज्यादा हेल्प की है ना। नेक्स्ट हमसे क्या दिया हुआ है, स्काउर्ज। स्काउर्ज भी एक इंपॉर्टेंट वर्ड है, कैसे देखिए, the plague, the plague broke out in the province and people thought it to be divine scourge, ठीक है। तो प्लेग एक तरह की बीमारी है और वो अगर हो गई तो वो ऑब्वियस सी बात है नेगेटिव में जाएगा, ठीक है। Let me clean this for your better conversation, ठीक, नेगेटिव में जाएगा। अब नेगेटिव में गया तो यानी पूरा सेंटेंस नेगेटिव में है, यानी कि ये वाला सेंटेंस भी किस में जाएगा, कहीं ना कहीं नेगेटिव में जाएगा। तो स्काउट्स का मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, स्काउट्स का मतलब will be negative. तो यहाँ स्काउट्स का मतलब क्या जा रहा है, सीवियर पनिशमेंट, मतलब जो इसकी वजह से प्लेग ब्रेकआउट हुआ है तो पीपल जो है उसमें बहुत ज़्यादा स्काउट हो गए, मतलब सीवियरली पनिश्ड हुए हैं, पनिश्ड इन द सेंस कि वो फेस कर रहे हैं उसके आउटकम्स, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या दिया है, सैल्वेज। देखो सैवेज नहीं दिया है आपको, सैल्वेज दिया हुआ है। सैल्वेज बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। अगर आप इस सेंटेंस को बहुत ध्यान से पढ़ोगे तो आप क्या देख रहे हो, the army swung into action to salvage the havoc caused by the earthquake. Earthquake आया, कोई नॉर्मल बात है क्या? अर्थक्वेक आना कोई नॉर्मल बात है? नहीं है। तो इसीलिए क्या बोला, ये नेगेटिव चीज है, ठीक। तो यानी सैल्वेज किया, तो जो आर्मी जो है swung into action to salvage, यानी कि ये चीज किस में आएगी, पॉजिटिव आएगी। यानी कि सिंपल सा क्या कहना चाह रहा है, आप सिंपल भी समझ सकते थे कि भाई आर्मी गई है और अर्थक्वेक के टाइम पे गई तो बचाने गई होगी ना, तो रेस्क्यू करने गई है कि किसी तरह का लॉस ना हो जाए, है ना। चलो अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमें क्या दिया गया। नेक्स्ट सिंपली कह रहा है सल्ट्री, सर्मिस और स्पूरियस। अब सल्ट्री, सर्मिस और स्पूरियस दिया हुआ है, इसको बहुत ध्यान से देखिए। सल्ट्री का कह रहा है September and October are the sultry month because of excessive humidity. Excessive humidity हो रही है, this is not a positive sentence, this is a negative point. तो नेगेटिव पॉइंट है तो इसका मतलब सल्ट्री मतलब स्वेल्टरिंग, मतलब बहुत ज्यादा चिपचिपी होती है, गर्मी होती है, उमस होती है, that is what it is mean, ठीक। अब सरमाइज का मतलब दिया है, surmise that he would not succeed in his attempt to exploit his wife, ठीक है। यानी कि उसने बोला I guess, मतलब इसका मतलब ये है कि वो कहीं ना कहीं जो अपनी वाइफ को वो क्या करना चाहता है, एक्सप्लॉइट करना चाहता है, वो उस अटेम्प्ट में सक्सीड नहीं होगा, ठीक है। तो आई सरमिस, अब वो ये बात कह रहा है तो कहीं ना कहीं गेस वर्क की बात आ रही है, जनरल दिखा रहा है कि I guess की बात वो कर रहा है, है ना। नेक्स्ट क्या कह रहा है, there is a glut of spurious drugs in the market. अब ड्रग्स की बात हो रही है, पॉजिटिव कैसे हो सकता है, तो नेगेटिव है, और उसी को एडजेक्टिफाई यानी उसी को क्या है, विशेषता बता रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फॉल्स या फिर काउंटरफीट या फिर फेक। अब ये वर्ड आपके पेपर में आ चुका है, this is very important, it is has been asked in NDA and CDS as well. और स्पूरियस आपको एक न्यू वर्ड मिल गया यहाँ पे, है ना, तो आपके हिसाब से दोनों वर्ड अब इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट देखिए क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट हम जैसे जाएंगे, नेक्स्ट हमको कह रहा है stamina, supersede, saga. Again these are very important work, stamina, supersede और सागा। अब एक एक करके तीनों देख लेते हैं। पहले सेंटेंस में आप बताइए क्या दिया है। सिंपली दिया हुआ है she has a lot of stamina and works for hours together. Stamina मतलब होता है स्ट्रेंथ, ठीक है, कि कितना स्टेमिना है, कितनी स्ट्रेंथ है, आप कितनी, जैसे मान लीजिए मुझसे कहा जाए क्लास ले लो तो मैं सात आठ घंटे क्लास ले सकती हूँ लगातार, तो ये मेरा स्टेमिना है। आप किसी पर्टिकुलर प्रोफेशन में बहुत ज़्यादा अच्छे हैं तो आप उस काम, उस प्रोफेशन में काफ़ी देर तक उस काम को एंड्योर कर सकते, कर सकते हैं, तो that is वो आपका स्टेमिना है, ठीक। सुपरसीड, अब मेरे NDA के जो एस्पिरेंट्स हैं या Defence के CDS के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं वो बैठ के अगर छः घंटे पढ़ सकते हैं तो वो उनका स्टेमिना है। This is not an easy job, है ना। सुपरसीड क्या है, सुपरसीड मतलब किसी चीज़ के आगे बढ़ के बोलना। तो जब मार्केटिंग मैनेजर सुपरसीडेड, तो when the marketing manager was superseded by his junior the former resigned. मतलब क्या बोला गया है कि जब मार्केटिंग मैनेजर जो है अपने सीनियर द्वारा सुपर जूनियर द्वारा सुपरसीड किया गया तो उसने रिजाइन कर दिया। उसने रिजाइन किया, नेगेटिव बात है, लेकिन बात देखो समझने की, सुपरसीड मतलब कि उसको ऊंची, सुपर मतलब ऊपर बैठा देना, तो मतलब जब मार्केटिंग मैनेजर के ऊपर उसके जूनियर को बिठा दिया गया तो उसने रिजाइन कर दिया, तो यानी उसकी प्लेस ले लेना, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट हमसे सिंपली कह रहा है कि सागा, सागा भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। सागा मतलब एक पूरा टाइम चल रहा होता है जो, तो saga of Indian soldiers on the war front is beyond description, यानी कि जो इंडियन सोल्जर्स का सागा है वो बियॉन्ड, वो तो डिस्क्राइब ही नहीं किया जा सकता। सागा मतलब एक ट्रेडिशनल स्टोरी है जिसमें हीरोइक उनको डेथ मिली है, हीरोइक उन्होंने डीड्स किए हैं, अच्छे काम किए हैं, वो एक तरह की पूरी स्टोरी है, है ना। अब आते हैं नेक्स्ट पे। जैसे हमसे बोला गया है, हमसे क्या बोला जा रहा है, तीन वर्ड्स हैं। Again I am marking you the word, this is salutary, slander and serenity. अब तीनों वर्ड्स को आपको कैसे देखना है, देखिए salutary working conditions tend to improve the efficiency of the workers, यानी वर्कर्स की एफिशिएंसी को इंप्रूव कर रही है कोई चीज तो वो ऑब्वियसली पॉजिटिव होगी। तो सैल्यूटरी मतलब कि वो चीज बेनिफिशियल है, है ना। नेक्स्ट आपसे क्या कह रहा है, स्लैंडर। तो editor of the newspaper was charge with slander, तो वो स्लैंडर से चार्ज किया गया, कौन, एडिटर ऑफ द न्यूज़पेपर। तो चार्ज लगाया गया उस पर, चार्ज तो अच्छी चीज नहीं होती है, तो चार्ज तो नेगेटिव चीज हो गई। तो स्लैंडर का मतलब क्या हो गया, डिफेम किया गया, बदनाम किया गया उसको, है ना। उसी तरह से सेरेनिटी, मैंने हमेशा यही बोला है कभी भी मीनिंग मत पढ़ो, पहले वर्ड देखो फिर मीनिंग पढ़ो। Serenity of the valley in the evening overwhelm the visitors, ठीक है, यानी कि जो अच्छाई थी वैली की, आप बताइए ओवरवेल्म कैसा वर्ड है? ओवरवेल्म्ड एक पॉजिटिव वर्ड है, इसका मतलब ये क्या है कि बहुत ज्यादा खुश हुए, बहुत ज्यादा गदगद हो गए, ठीक है। तो सेरेनिटी ऑफ द वैली मतलब ऑब्वियसली वैली है, नेचुरल प्लेस है, तो अच्छी चीज होगी, तो ये पॉजिटिव हो गया। तो सेरेनिटी का मतलब क्या हो गया, कामनेस या फिर ट्रैंक्विलिटी। आ गई बात समझ में? चलो अब अच्छे बच्चों की तरह जल्दी से नेक्स्ट वाला देख लेते हैं। थोड़ा पेशेंस रखो, चीजें तुरंत नहीं मिलती हैं, चाहे वो कोई वीडियो हो, हजारों वीडियो पढ़े आप कहीं से भी देख सकते हो, you are free to do that. I am not saying कि आप मेरे ही चैनल देखो, बट क्वालिटी अपने आप चीज़ों को सर्व सर्व कर देती है और बच्चों को समझ में आ जाता है कि कहाँ से क्या पढ़ना है, है ना। तो you people are smart and even smarter than us, so you can better decide कि क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है। ओके, अब वर्ड दिया हुआ है समट्यूसस, स्टैग्नेंट और substantiate. Now see these two words are very common in workman language, ठीक है। सब स्टैग्नेंट मतलब क्या होता है, जो ठहरा हुआ होता है। ये एक तरह का कोट है, stagnant water emits foul smell, और ऐसा बोला जाता है स्टैग्नेंट वाटर स्मेल्स फाउल, यानी कोई भी ठहरा हुआ व्यक्ति हमेशा, जैसे कोई ठहरा हुआ पानी काफी दिन रहेगा तो उसमें क्या आने लगेगी, it will smell, start smelling. तो मतलब स्टैग्नेंट मतलब कोई ठहरी हुई चीज, ठहरी हुई चीज मतलब मोशनलेस, मोशन नहीं है उसमें। सब्सटैंशिएट मतलब एक क्वालिटी देना, ठीक है। It is difficult to substantiate this statement for want of solid proof, यानी कि उसकी जो स्टेटमेंट है वो उतनी काबिल नहीं है या वो उसको सफिशिएंट नहीं बना रही है कि वो एक सॉलिड प्रूफ की तरह रखा जा सके। तो सब्सटैंशिएट मतलब वेरीफाई नहीं कर पा रही या सपोर्ट नहीं कर पा रही। Are you getting my point? ये वर्ड मैक्सिमम कई डायमेंशंस में देखने पे अलग अलग मीनिंग दे सकता है। नेक्स्ट वर्ड हमें दिया हुआ है समटुअस। अब sumptuous feast was served on the occasion of the wedding, यानी जिस दिन वेडिंग हुई थी उस दिन समटुअस फेस्ट जो है वो क्या किया गया था, सर्व किया गया था। तो वेडिंग की बात है और फीस्ट की बात हो रही है, तो ये नेगेटिव तो हो ही नहीं सकता, तो पॉजिटिव अब इसका मतलब दिया हुआ है लैविश और फीस दिया हुआ है। लैविश मतलब जानते हैं, लैविश मतलब बहुत ज्यादा लग्जूरियस कोई चीज को रिफर करते हैं तो वो लैविश की सेंस में जाती है, ठीक है। तीनों वर्ड हो गए। अब बोलो दिल मांगे मोर और थोड़ा सा और ले लो, है ना। चलो सेडिशन दिया है, आप इस सेडिशन को बेसिकली देख सकते हो, सेडिशन हो, स्टिंट हो, स्पैन हो, इसमें से ये दो वर्ड्स आपने सिमिलरली सुने होंगे। Second one is a bit new word which can be understood by just the explanation whatever I am delivering, right. चलिए सेडिशन देख लेते हैं क्या कह रहा है। सेडिशन मतलब होता है किसी पे देशद्रोह का चार्ज लगाना, ठीक है, मैं पहले ही बता दे रही हूँ। अब रीड करिए, the prime minister of the state was charged with sedition by the king and was executed. Sedition मतलब मैंने क्या बताया था कि सेडिशन मतलब क्या है, पहली बात तो चार्ज किया गया तो कोई पॉजिटिव चीज तो किया नहीं जाएगा, नेगेटिव से किया जाएगा, प्लस देश क्या हो जाएगा, देश द्रोह, ठीक है। अब इसको क्लीन करते हैं तो सेडिशन का मतलब क्या हो गया, रिबिलियन, यानी कि जो भी उसने अपोजिट आवाज उठाई, देशद्रोह में काम किया, रिबेल किया चीजों से जो नहीं करना चाहिए था। फिर वर्ड दिया हुआ स्टेंट। अब इसको ध्यान से देखिए, a servant performs his daily stint without grumbling, मतलब बिना ना नकारे या बिना मुंह बनाए वो सारे काम करता है। तो ये कैसा वर्ड हो गया, पॉजिटिव वर्ड हो गया। तो स्टिंट का मतलब होता है जो भी असाइंड वर्क उसको दिया जाता है। आपको ही बोला जाता है प्रोफेशन में कि have you done whatever was stinted to you, तो मतलब जो असाइन किया गया था क्या तुमने वो कर लिया। अब देखिए नेक्स्ट स्पैन, सबको पता है, ऐसे हम लोग छोटे थे तो पढ़ते थे पेड़ का कितना लाइफ स्पैन है, कुत्ते का कितना लाइफ स्पैन है, हमारा कितना लाइफ स्पैन में मिनिमम होता है। तो वही चीज है कि within a short span of ten years he made remarkable progress in business, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है कि हर चीज को समय लगता है, तो उसने सिंपली क्या बोला कि एक छोटे से समय में हम एक रिमार्केबल क्या कर लेंगे, प्रोग्रेस बना लेंगे अपने बिजनेस में, तो यानी कि स्पैन यानी एक अच्छे खासे समय में। चलिए अब नेक्स्ट आ जाते हैं। नेक्स्ट हमसे क्या कह रहा है, नेक्स्ट हमसे सिंपली कह रहा है to supercilious, savage and sporadic. Now see, this is very very important. This has been asked in NDA as well as CDS. The same is the case with this. This has been also asked in CDS and NDA. This is a new word, so this is again an important question for you, right? अब इसमें देख लेते हैं कि वर्ड क्या क्या रहा है। सुपरसिलस दिया है, सैवेज दिया है, स्पोरेडिक दिया है। एक एक करके आराम से सेंटेंस पढ़ो। पहले में क्या लिखा है आप ही बताइए। Everyone resents the supercilious treatment of the manager. तो रिसेंट कर रहे हैं, रिसेंट कर रहे हैं तो मतलब वो ऑब्वियसली कैसी होगी कि कहीं ना कहीं वो चीज़ वो ऐसी नहीं है, तो वो मैनेजर की जो सुपरसीलियस ट्रीटमेंट है उसको बहुत ज़्यादा पसंद नहीं कर रहे, तो यानी हॉटी है, ठीक है। तो ये चीज़ हमारे में क्लियर हो गई। अब हॉटी का मीनिंग आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक। सैवेज है, सैवेज एक नॉर्मल वर्ड है, मतलब इस तरह से ना बोलना जो प्रेजेंटेबल हो। देखो sati system is definitely a savage custom, यानी एक जाहिल सा सिस्टम है जिसकी कोई मतलब नहीं बनता है, ठीक। तो एक यानी कि जाहिल को क्या बोलेंगे, अनसिविलाइज्ड है या प्रिमिटिव है, बहुत पुरानी विचारधारा और बहुत ही जाहिल आइडिया है, बहुत ही बेकार आइडिया है जैसी सस्ती सिस्टम, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिया हुआ है स्पोरेडिक। अगेन मैंने बोला था अभी आपसे कि ये एक इंपॉर्टेंट वर्ड है which could be asked in your paper and it has been asked. तो देखिए क्या दिया है, sporadic firing from across the border. ये शायद मैंने कल ही कराया था आपको, ठीक है। Across the border continuous continues throughout the year, यानी कि स्पोरेडिक फायरिंग मतलब रुक रुक के जो फायरिंग होती रहती है वो पूरे साल वहां से चलती रहती है। ऑब्वियसली इस इतना प्यारा बात बोली है तो हमारे किसकी बात आ गई, हमारे पाकिस्तान की बात इन्होंने सिंपल कर दी है। अब हम इसमें देते हैं कि पाकिस्तान की बात कर दी है तो इसका मतलब स्पोरेडिक का मतलब क्या हो जाएगा कि अकरिंग इरेगुलरली, जो चीज़ रुक रुक के अकर करती है लेकिन करती है। अब आते हैं नेक्स्ट पे, हमारे पास नेक्स्ट क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट हमसे सिंपली कह रहा है कि स्टेटस को, now this is very very important, mind my words, this is very important, ठीक है। इसी तरह से आपसे एक बार स्टैचुरी पूछा गया था, इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकते हैं वो, क्योंकि ये वर्ड जो है अक्सर न्यूज में रहता है, superannuated and then sophistication. Sophistication is a general word, this has been asked, और बहुत जनरल वर्ड है, इतना सोचना नहीं है। पहले फर्स्ट वर्ड से चलते हैं, status quo. India and Pakistan have agreed to maintain status quo in respect of line of control in Kashmir, यानी उस पर उन्होंने एक डिसीजन लिया और उस पर अभी भी वो बने रहना चाहते हैं। तो स्टेटस को का मतलब क्या हुआ, एग्जिस्टिंग पोजीशन बना के रखना चाहते हैं, राइट। अब कह रहा है सुपर एन्यूनेटेड, सुपर एन्यूनेटेड मतलब क्या हो गया, the superannuated army personnel are not satisfied, वो सेटिस्फाई नहीं है, ठीक है। तो यानी विद पेंशन ग्रेड्स, पेंशन की बात हो रही है यहाँ पे, थोड़ी सी पेंशन की बात आई तो वो जो आर्मी पर्सनल होंगे वो प्रेजेंट के तो होंगे नहीं, तो सुपर एन्यूनेटेड मतलब जो रिटायर्ड हो चुके हैं पेंशन में, ठीक है। अब इस सेंटेंस कहाँ से लिया गया, आपको याद है वन रैंक वन पेंशन एक प्रोसीजर आया था, उस टाइम पे ये वर्ड जो है बहुत ज्यादा फेमस हुआ था, ठीक है। अब आया नेक्स्ट वर्ड सोफिस्टिकेशन। हमें क्या बोला है, sophistication implies the loss of natural simplicity in a character, यानी जो सिंपल यानी साधारण व्यक्तित्व है जो उसको यूज लूज कर देती है। सोफिस्टिकेशन मतलब क्या हुआ, आर्टिफिशियलिटी या रिफाइंड। तो आर्टिफिशियलिटी मतलब कि जो ऊपर से लोग दिखावा करते हैं, सोफिस्टिकेटेड बनाते हैं चीज़ों को, यानी फालतू में उसको जो बहुत ज़्यादा क्लमजी कर देते हैं जो कि नॉर्मल हो सकती थी। तो सोफिस्टिकेशन मतलब आर्टिफिशियली कर रहे हैं या रिफाइन करके दिखाना चाह रहे हैं जो कि सच्चाई नहीं है। इसीलिए बोला कि वो जो है वो नेचुरल जो उसकी साधारणपना होती है। फॉर एग्जाम्पल जितने लोग यूट्यूब पे आते हैं बीइंग फीमेल्स, हम क्या करते हैं, हम नॉर्मली जैसे रह रहे हैं ऑब्वियसली यार तब भी अच्छे ही लगते हैं, अभी भी अच्छे लगते हैं, but it is the protocol ना, चाहे वो हम हो चाहे वो एंकर्स हो चाहे कोई भी हो, when we are coming on the screen we have to be presentable and for that we have to be a bit sophisticated. I think आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रही हूँ, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हमें क्या दिया है। नेक्स्ट हमारे पास सिंपली दिया हुआ है, इसमें इतना ज़्यादा सोचना नहीं है। हमसे दिया हुआ है कि स्क्योन क्या होता है। देखिए स्क्योन दिया हुआ है, सिनिस्टर दिया हुआ है, सेलियंट दिया हुआ है, ये इंपॉर्टेंट है, ये तो आपने पॉलिटी में ही पढ़ा होगा। And then scion, a number of scions of the former rulers have joined politics to maintain their status, यानी कई सारे स्क्योन्स ने पॉलिटिक्स इसलिए ज्वाइन दिए ताकि वो स्टेटस मेंटेन करें। तो मतलब जो ऑफस्प्रिंग्स हैं, जो बच्चे हैं, यानी जो आने वाली पीढ़ी है उन्होंने, ठीक है। उसी तरह सिनिस्टर है, India has to be always vigilant. What does vigilant means? Vigilant means कि बहुत ज्यादा विजिलेंट होना है, ऑब्जर्विंग होना है।
ठीक है, कैसा होना है? ऑब्जर्विंग होना है। To foil the sinister designs of Pakistan and Kashmir. तो सिनिस्टर डिजाइंस मतलब ऑब्वियसली ये वर्ड नेगेटिव होगा, तो सजेस्टिंग एविल मतलब कि जो भी सिनिस्टर, जो भी एविल दिमाग में चल रहा है उसको हमें बहुत ज़्यादा उसके लिए ख्याल रखना है, उस चीज़ का ऑब्जर्व करते रहना है। Salient, the passive nature of the foreign policy of India has been its salient feature. Salient मतलब होता है बहुत इंपॉर्टेंट फीचर रहा है, बहुत प्रोमिनेंट फीचर रहा है, बहुत ही ज़्यादा क्वालिटेटिवली उसको एनालाइज करने वाली चीज़ रही है या बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा है। Simple is that. Okay, now अब आपको वर्ड दिया हुआ है सेगेशियस, इसको तो बेटा जरूर पढ़ लो, ये CDS में आ चुका है, nda में आ चुका है। This is very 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 important word, mind my word, this is important. Okay, और ना विश्वास हो तो आपका जब पेपर आएगा आप उसके ऑप्शंस को चेकआउट करिएगा, देखिए मिलते हैं कि नहीं। नेक्स्ट वर्ड दिया हुआ है स्किज्म और लास्ट दिया हुआ है सेवियर। ठीक, my father is quite sagacious and is seldom taken in by the hypocrisy of his friends. तो मतलब क्या है, seldom taken in by the hypocrisy of the friends मतलब कि मेरे पापा बहुत सगेशियस है। सगेशियस मतलब है कि उनके अंदर भी बहुत बड़ा व्यक्तित्व छुपा हुआ है, बहुत इंसाइट है उनके अंदर, और ये चीज़ मेरे जो फ्रेंड्स हैं वो ऑब्जर्व कर लेते हैं ना। तो यानी कि सगेशन मतलब एक इंसाइट होना। This is again an important point. Now you are having the word schism. Schism को बहुत ध्यान से देखो। The schism in the Congress party has led to polarisation. Polarisation मतलब बिखरना, पार्टी का बिखर जाना। Polarisation of the forces on economic basis. तो मतलब स्किज्म मतलब जो स्प्लिट हुई है, जो बिखर गए या डिवीजन हुई है पार्टी की दो हिस्सों में, ठीक है। अब उसी तरह से सेवियर दिया हुआ है, ये आप लोग नॉर्मल इंग्लिश में भी यूज करते हो। The assurance of the opposition leader to flood victims saviours of the sheer hypocrisy, ठीक है। यानी कि क्या कह रहे हैं कि जो इतना ज्यादा एश्योरेंस है कि फ्लड विक्टिम्स को जो अपोजिशन दे रही है कि हाँ तुम्हारी हेल्प करेंगे, वो एक तरह का सेवियर है, एक तरह से जुमला है, एक तरह से हिडन जो है दिमाग लगाया गया है उस चीज पे, यानी हैविंग अ डिस्टिंक्ट फ्लेवर या फिर स्मेल और क्वालिटी, ठीक है। तो यानी कि एक एक चीज छुपी हुई है जो हम समझ नहीं पा रहे कि वो क्या दिखाना चाह रहा है। ऑब्वियसली वो जो रूलिंग पार्टी उसको ये दिखाना चाह रहे हैं कि देखो हम आपसे ज्यादा उनके लिए कर सकते हैं, but that is not the truth at that moment, है ना। अब आगे देखिए क्या दिया हुआ है, सेनिलिटी दिया हुआ है, सबसीक्वेंट दिया हुआ है और सार्टोरियल दिया हुआ है। ये वर्ड तो आपने देखा था, मैंने बताया भी था, ये आ चुका है nda में भी और CDS में भी, ठीक। अब इसमें देखते हैं सार्टोरियल क्या है, इसीलिए मैं पहले यही देखूंगी। In the modern era there are rapid changes in the sartorial fashion. Sartorial मतलब क्या होता है कि ड्रेसिंग सेंस, ड्रेसिंग सेंस में रैंडमली चेंज आ रहा है, है ना। नेक्स्ट वर्ड दिया है सबसीक्वेंट। सबसीक्वेंट मतलब आने वाली चीजों को सबसीक्वेंट बोलते हैं। तो क्या कहते हैं, subsequent event have proven our apprehension. Apprehension मतलब जो हमने अनुमान लगाया था, जिसको हमने दावे से कहा, कहा था। Correct about our business partners treachery. Treachery मतलब होता है धोखा, ठीक है। तो इसमें भी आपको कई वर्ड मिल जाते हैं। इसका मतलब होता है धोखा, इसका मतलब होता है दावा लग।
और इसका मतलब होता है मतलब आने वाला, यानी कि जो सबसे आने वाला फॉलोइंग या लेटर जो होने वाला इवेंट है उसने आराम से ही प्रूव कर दिया जो कि हमने अनुमान लगाया था वो पूरा सही था कि हमारा पार्टनर हमें धोखा देगा। ठीक, अब उसी से आते हैं नेक्स्ट वर्ड क्या दिया हुआ है, सेनिलिटी। सेनिलिटी हमसे क्या कह रहा है कि because of senility he has lost hold over family business. Senility की वजह से उसका फैमिली बिजनेस पे से होल्ड हट गया। तो सेनिलिटी एक नेगेटिव वर्ड जिसका मतलब क्या हो गया, ओल्ड एज या फिर feeble mindedness of old age. तो मतलब सिंपल सी क्या बात है कि वो इतना बूढ़ा हो चुका है कि अब उसका फैमिली पे वो वो पकड़ नहीं रह गई, वो तरीका नहीं रह गया कंट्रोल रखने का जो पहले हुआ करता था। ठीक, थोड़ी सी पेशेंस रखो, मैं बार बार ये कह रही हूँ, हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, scrupulous again is an important word, this you have don't have to leave. Subsidy आप जानते ही हो गवर्नमेंट देती है, और सब्जुगेट भी एक इंपॉर्टेंट वर्ड आपके लिए बन जाता है। अब देखिए इसमें कैसे इंपॉर्टेंट है, स्क्रपुलस भी NDA CDS में आ चुका है, because मैंने पेपर लगवाए तो मुझे याद रहता है कि मेरे ऑफलाइन बच्चों को मैंने क्या पढ़ाया है, और वो चीज़ जहाँ में रिपीट होती है तो मुझे याद आ जाता है कि ये चीज़ पूछी गई है। ठीक, सब्जुगेट द किंग, ये इसलिए क्योंकि I am not just saying just for the sake of saying, ये चीज़ मैंने देखी है तभी मैं आपके सामने बोल रही हूँ। The king was overthrown as he was unable to subjugate the traitors. जब वो धोखेबाज को हटा ही नहीं पाएगा तो ऑब्वियसली वो ओवरथ्रो कर दिया जाएगा, उसकी जगह कोई और ले लेगा। तो यानी सब्जुगेट नहीं कर पाया, यानी कॉन्कर नहीं कर पाया, जीत नहीं पाया। उसके बाद सब्सिडी दिया हुआ है, government thinking of providing subsidy on import of edible oils, यानी कि जो बाहर से ऑयल्स आ रहे हैं उसके इंपोर्ट पे गवर्नमेंट उनको अब सब्सिडी दे रही है कि ठीक है तुम्हें कोई टैक्स नहीं देना होगा जब हमारी कंट्री में लानी है, तो यानी फाइनेंशियल हेल्प दे रही है। ठीक है, अब नेक्स्ट दिया है scrupulous. India is woefully woefully lacking scrupulous politicians who are concerned with public welfare. अच्छी बात हो रही है, पॉजिटिव है, तो स्क्रपुलस कैसा हो जाएगा, कंसाइंटियस की बात कर रहा है। Again this is very important, ये भी वर्ड इंपॉर्टेंट है और ये भी वर्ड इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको इंपॉर्टेंट लिख के NDA CDS के पर्सपेक्टिव से लिख सकते हैं, इंपॉर्टेंट। ठीक है, हालांकि मैंने स्टार्स में उस चीज़ को प्रूव कर दिया है। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट हमारी नेक्स्ट स्लाइड है, 42 पे आ गए, धीरे धीरे सफर आगे बढ़ेगा। ठीक, अब आगे सकर, साइकोफेंट और सक, अब ये देखो इसमें मुझे यही नहीं कहना कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर मैं ऐसा कह रही हूँ तो मैं आपको धोखा दे रही हूँ। ठीक है, किसी भी चीज़ को हल्के में नहीं लेना है। ठीक, the government has provided ample succour to the farmers affected by the flood in the form of financial financial subsidy दे रही है, तो सकर एक पॉजिटिव वर्ड होगा, तो सकर मतलब क्या होगा, एड दे रही है या फिर रिलीफ दे रही है। आई बात समझ में। नेक्स्ट दिया हुआ है साइकोफेंट। साइकोफेंट मतलब one must be wary of the sycophant who is just like a snake in the grass. Sycophant मतलब जो हमेशा आपकी तारीफ ही करता रहे ना, वो कभी कभी डस भी लेता है वो सांप, तो इसीलिए वो साइकोफेंट जो है वो कैसा नेगेटिव वर्ड है, यानी कि फ्लैटर, जो आपकी चापलूसी करे वो आपको बाद में नेगेटिवली इफेक्ट भी कर सकता है। सरप्टियस दिया हुआ है, again an important word. The surreptitious visit of Henry Kissinger to China brought about revolutionary transformation in the relation between America and China. यानी जो सरप्शियस विजिट थी, एक्सक्यूज मी, सरप्शियस विजिट थी हेनरी किसिंजर की चाइना को, ठीक है, चाइना में उसने क्या किया, बहुत ज़्यादा रिवॉल्यूशनरी ट्रांसफर ट्रांसफॉर्मेशन लिया। तो सरप्शियस एक पॉजिटिव वर्ड होगा क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन आई। तो सीक्रेट विजिट यानी कि छुप के जो मीटिंग हुई थी उसने कहीं ना कहीं बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट डाला किस पे, अमेरिका और चाइना के रिलेशन में, ठीक। अब इसी के साथ हम नेक्स्ट पे आते हैं। हमारे पास तो तीन वर्ड दिए हुए हैं, बहुत ज़्यादा नहीं सोचना है। सोलर मुझे नहीं लगता बताने की जरूरत है, हर चीज़ जो सूरज से रिलेटेड है वो सोलर जा रही है। Will be visible in India at 2 PM today, तो again solar is related to of the sun. Stringent is very important, सख्ती से किसी कानून को अप्लाई कराना, stringent measure should be taken, तो यानी स्ट्रिंजेंट लॉज यानी कि स्ट्रिक्ट लॉज बनाने चाहिए, सीवियर लॉज बनाने चाहिए, टफ लॉज बनाने चाहिए for terrorism in India must be enforce, ठीक है। उसी तरह से स्क्रपल आ गया, this is not scrupulous, this is scruple. He has no scruple in letting down his parents by his wanton behaviour. मतलब क्या है, मतलब पता है ये कहीं ना कहीं होगा नेगेटिव कि उसको बिल्कुल भी समझ नहीं है सही और गलत की, बस उसको जो चाहिए वो चाहिए, ऐसा जो, और अपने पेरेंट्स को उसको झुकना ही पड़ जाए उसके लिए उसको फर्क नहीं पड़ता। तो this is sense of right and wrong नहीं है, तो he is very scruple about the decision of his career, ठीक है, राइट एंड रॉन्ग की उसको समझ नहीं है। जल्दी से देख लेते हैं, बहुत छोटा सा बचा हुआ है। शैम्बल्स है, सैक्रोसैंक्ट है और ये है, ये पॉजिटिव वर्ड हो गया। इसमें क्या कह रहा है, शैम्बल्स देख लेते हैं। The house where murder was committed was a shambles. अब ऑब्वियस सी बात है, मर्डर हुआ है, नॉर्मल चीज तो हुई नहीं कि पार्टी हो रही है ये ये है ना, तो यहाँ पे क्या हुआ है, सीन ऑफ डिस्ट्रक्शन हो गया, वो वहाँ पे डिस्ट्रक्शन हुआ है बड़े लेवल पे। Then sacrosanct मतलब जो चीज परमानेंट होती है। The president of India should not regard his privileges as sacrosanct and immune from public criticism, ठीक है। अब वो ऐसा नहीं है कि उनको प्रिविलेज मिला तो परमानेंट है, ऑब्वियसली वो पब्लिक क्रिटिसिज्म फेस कर सकते हैं, तो यानी मोस्ट सैक्रेड नहीं है, यानी कि बहुत ज़्यादा प्योर नहीं है कि वो ज़्यादा उनको मिली नहीं गई है वो चीज़, ठीक है। उसके बाद स्पाइटफुल आया, ये मैंने आपको उस दिन भी बताया था, ये भी आपके में nda में आ चुका है और CDS में आ चुका है, and this has been also in NDA and CDS. I can challenge you, आप पढ़ के देखिए, ना मिले तो आप मेरा नाम बदल दीजिएगा। स्पाइटफुल है, spiteful behaviour of our neighbour is the result of their jealousy, ठीक है। स्पाइटफुल मतलब कि जो कंडेम, हमेशा दूसरों में कमी निकालना, दूसरों को उंगली उठाना, दूसरों की चीजों पे जज करना, उसको कंटेम्पचुअस कहते हैं, ठीक है। चलो अब आते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारे सामने दिया हुआ स्टिग्मा। स्टिग्मा आपको पता है कि एक तरह से कहते हैं कि सोसाइटी में एक काला धब्बा है। Stigma of having been sentenced to imprisonment always ranked his mind, मतलब कि वो चूंकि उसको जेल मिली है, इस चीज का हमेशा उसके दिमाग में बैठी रहती थी। स्टिग्मा मतलब मार्क ऑफ डिसग्रेस, एक बुराई का चिंतन होना, बुराई का रियलाइजेशन होना जो उसके ऊपर धब्बा लग गया, ठीक है। सकम, ये इंपॉर्टेंट है, ये अक्सर यूज होता है। Succumb, wounded soldier succumb to his injuries later on. Succumb मतलब मर गया उसकी वजह से, या फिर फाइनली उसको जो रिजल्ट मिला वो उसकी डेथ मिली, ठीक है। This is again an important word, this can be asked in your NDA and CDS as well, and this is also important. I can not say you कि कोई भी वर्ड इसमें से इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए अब देख लेते हैं जल्दी से, थोड़े थोड़े से बचे हैं, इतना सोचना नहीं है। Sluggish, again an important word without any conflict, ठीक है। The production activities in the factory have become sluggish on account of the apathy of the management, यानी कि मैनेजमेंट बिल्कुल भी क्या है, बिल्कुल भी सेंसिटिव नहीं है, बिल्कुल भी सहानुभूति नहीं रखती, इसीलिए जो प्रोडक्शन एक्टिविटी है वो बहुत ज़्यादा स्लगिश हो चुकी है। तो जब सहानुभूति नहीं रखेगी तो एक्टिविटी तो स्लगिश हो ही जाएगी, यानी कि स्लो हो चुकी है, क्योंकि उसके कोई भी अपैथी यानी कोई भी लिंक नहीं है, कोई भी सहानुभूति नहीं है किसी भी वर्कर के साथ। Sedentary again is important word, it has been asked in NDA and CDS and hence it is important from your exam point of view, right. अब देखते हैं क्या दिया हुआ है। Those engage in sedentary jobs, again क्या है ये एडजेक्टिव है, नाउन को क्वालिफाई कर रहा है। नीड फिजिकल एक्सरसाइज, तो सीडेंट्री मतलब रिक्वायरिंग सिटिंग, यानी जिसको बैठ के जिस पे चिंतन करना चाहिए, सोचना चाहिए, ठीक है। अगेन एन इंपॉर्टेंट वर्ड मैं पहले बता चुकी हूँ। अब आगे आते हैं, हमारा मॉक टेस्ट आ गया। मॉक टेस्ट छोटा सा है, ज़्यादा नहीं सोचना है, ठीक है। अब देखो खाली में फोन चला रहा है, ठीक। अब देख लीजिए क्वेश्चन कब का है, आपके C D S 1 2022 का है और दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, पिछले ही साल का पेपर हम डिस्कस कर रहे हैं। क्वेश्चन कह रहा है डिसकंटिन्यूड द वर्क, बस इतना याद रखना है, यहाँ पे हमें क्या करना है, अपोजिट करना है। बहुत जल्दी जल्दी डिस्कस करेंगे क्योंकि मैं इतनी मेहनत से लगवाती हूँ कि तुम लोग को आदत पड़ जानी चाहिए कि दो मिनट में क्वेश्चन सॉल्व हो जाए सारे, एक नहीं। He discontinued the work due to pressure, उसने काम को छोड़ दिया प्रेशर की वजह से। डिसकंटिन्यूड नेगेटिव वर्ड, डेप्यूटेड का कोई मतलब नहीं बनता, कंसील्ड मतलब होता है हिडन, जिसका कोई मतलब नहीं बनता। उसके अलावा सीज्ड मतलब कोई चीज रुक जाना, उसका कोई मतलब नहीं बनता। रिज्यूम, भाई कोई चीज चलते चलते रुक जाए और कोई चीज रुकने के बाद चल जाए तो उसे रिज्यूम करते हैं, है ना। चलो अब इसमें आंसर क्या हो गया, answer will be resume, right. मैं इसको गोला भी लगा दे रही हूँ फॉर योर कन्वीनियंस। अब आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ है the teacher chided the pupil. Chided मतलब होता है गुस्सा करना, ठीक है। ये जब मैंने आपको सी वाला अल्फाबेट पढ़ाया ना, तब मैंने आपको ये पढ़ाया है, अगर आपने नहीं देखा तो आप थर्ड डे पे देख लीजिए, आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। एडमोनिश और रिप्रिमेंडेड क्या है, आपस में सिनोनिम है, तो ये आंसर तो नहीं हो सकते, ठीक, तो ये इसका आंसर नहीं हो सकते। कमेंडेड जो है, कमेंड मतलब होता है कि किसी चीज को क्या करने की कोशिश करना, तारीफ करने की कोशिश करना। ये कमेंडेबल से बना है, ये वर्ड तो मैंने कल ही कराया था कमेंडेबल। तो कमेंडेबल एक पॉजिटिव वर्ड है जिसका मतलब होता है प्रेज करना, तो प्रेज इसका क्या हो जाएगा, अपोजिट पूछा गया है चाइडेड का, तो अगर चाइडेड नेगेटिव वर्ड है तो ये जो है क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, और ये इसका आंसर हो जाएगा। आंसर मार्क कर लो, कमेंडेड इज द आंसर. आगे बात समझ में, चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमसे क्या कह रहा है, I cherish your company. Cherish is always cheerful से बना है, चीयरफुल से बना है चेरिश, तो चेरिश एक पॉजिटिव वर्ड है, तो एडोर भी पॉजिटिव है, तो ये क्या हो जाएगा, सिनोनिम हो जाएगा, तो ये आंसर हो नहीं सकता। सस्टेन भी पॉजिटिव वर्ड है, यानी रुकना चाहता, ठहरना चाहता है कोई चीज, ठीक है, ठहराव बोलेंगे इसको, ठहराव, ठीक। उसके अलावा हमारे पास क्या बचा, वैल्यू। तो वैल्यू और ये, ये तो तीनों जो है एक अच्छी सेंस में आ रहे हैं, पॉजिटिव सेंस में आ रहे हैं, ठीक है। और आंसर जो है, मैं ये वर्ड तो पॉजिटिव दिया हुआ तो इसके आंसर डिप्रिशिएट, यानी कि नेगेटिव, यानी कि मैं तुम्हारी कंपनी नहीं पसंद करता, डिप्रिशिएट करता हूँ। उसके बाद आ गया house was, the house was full of chaos when I reached. Chaos मतलब होता है कि दुविधा में फंसा हुआ था, बुरा था, क्लमजी था, फैला हुआ था, ठीक है। तो फैला हुआ है तो उसका अपोजिट फाइंड करना है। ये वर्ड ऑलरेडी नेगेटिव है, ये भी नेगेटिव है, तो ये इसका सिनोनिम हो सकता था, एंटोनिम तो होगा नहीं, तो ये इसका सिनोनिम हो सकता था। कंफ्यूजन का मतलब नहीं आएगा, ये सिनोनिम हो सकता था, नियर बाय मीनिंग जा रहा है उसके। यूनिफॉर्मिटी का तो कोई सेंस ही नहीं है, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट। लास्ट है ऑर्डर। ऑर्डर मतलब हो गया कोई चीज सही से सुव्यवस्थित है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हमारे फिफ्थ क्वेश्चन पे, वी वर्शिप सेलेस्टियल बीइंग्स। ये मैंने सी वाला जब कराया है उसमें कराया है, फिर से बोल दे रही हूँ। यूटोपियन अर्थली, सेलेस्टियल मतलब तो बहुत बड़ी बॉडीज, बहुत हैवी बॉडीज, तो उसके अपोजिट जो जाएगा वो अर्थली जाएगा, ठीक है। अपोजिट पूछा गया तो अर्थली जाएगा। नेक्स्ट हमसे बोला गया है, नेक्स्ट क्या पूछा है, मोहन इज क्वाइट रेटिसेंट। ये तो मैंने परसों नरसों ही लगवाया है, परसों नरसों ये लगवाया है। और रेटिसेंट का मतलब मैंने बहुत डिटेल में बताया था कि क्वाइट नहीं होता है, क्वाइट मतलब होता है जो इंसान बहुत शांत होता है। रेटिसेंट का जो एक्चुअल मीनिंग जाएगा वो ये जाता है कि वो इंसान रिजर्व रहता है, रिवील नहीं करना चाहता, don't wish to reveal, reveal नहीं करना चाहता, तो इसका मतलब वो क्या हो जाएगा, वो रिवील नहीं करना चाहता है, तो वो रेटिसेंट है, ठीक है। और अगर वो रिवील नहीं करना चाहता, वो रेटिसेंट है, तो इसका सीधा सा मतलब है गैरुलस। मतलब क्या होता है गैरुलस, तो मतलब गैरुलस, जनरस, बेनेवोलेंस, वर्ड तो इतने ज्यादा भरे रहते हैं। गैरुलस मतलब होता है वेरी टॉकेटिव, तो जो बहुत ज्यादा टॉकेटिव है वो ऑब्वियस सी बात है कुछ ना कुछ अपने बारे में बता ही देगा, ठीक है। तो this will be the right answer for this. This is a negative word and this is a positive word. These three में से ये और ये और ये तीनों सिनोनिम चले जाएंगे, ठीक। साथ ही साथ लगे हाथ ये भी पढ़ लिया करो, कुछ नहीं जाएगा, उल्टा और ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगी। He was rather childish. Childish मतलब होता है बचपना, बचपना होता है, तो बचपना मतलब इन्फेंट, बचपने से जा रहा है, तो ये सिनोनिम हो सकता है लेकिन एंटोनिम नहीं हो सकता। हारमोनियस का कोई रिलेशन ही नहीं है, कॉन्टेक्स्ट में मीनिंग नहीं है जो सेंटेंस दिया है। सीज, एक्सक्विजिट मतलब भी होता है जो बहुत ज्यादा अच्छा पॉजिटिव वर्ड है, एक्सक्विजिट है, एक्सक्विजिट मतलब बहुत इंटरेस्टिंग है या कुछ भी है, ठीक। सीजन, सीजन मतलब जो अलग अलग सीजन आ रहे हैं तो वैसी चीजें ओल्ड हो रही है। जैसे मैंने ये वर्ड मैंने कराया भी है, सीजन मतलब होता है जैसे कोई पुराना होता जाता है ना तो बोलते हैं this is going to be season. Season मतलब कई सीजन को देख रहा है कोई इंसान, तो वो ओल्ड होता जा रहा है, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, सीजन, क्योंकि ये पॉजिटिव है और ये उसके अपोजिट में जा रहा है, ठीक। चलो अब जल्दी से एट्थ वाला क्वेश्चन देख लो। जॉन इज मैग्नी दिया हुआ है, मैग्नी लोकेंट पर्सन। मैग्नी लोकेंट पर्सन मतलब होता है कैसा पर्सन है? पॉम्पस है। पॉम्पस इसका सिनोनिम हो जाएगा, ठीक है। अभी एग्जैक्ट मुझे मीनिंग इसका नहीं याद आ रहा है, एक बार देख लेना, ठीक है। हालांकि मैग्निलोकेंट पर्सन और उसके बाद हाँ याद आ गया, मैग्निलोकेंट मतलब किसी बात को बहुत बढ़ा चढ़ा के बताना, ठीक है। तो बहुत ज्यादा डिटेलिंग कर देना किसी चीज की, ठीक है, डिटेलिंग कर लेना या बॉम्बास्टिक कर देना, यानी कि अननेसेसरी उसको बढ़ा रहे हो और मेन बात पे नहीं आ रहे हो, ठीक। तो ये हो गया इसका मतलब। और इसका जो एंटोनिम जाएगा ये भी इसका सिनोनिम हो जाएगा, बॉम्बास्टिक भी इसका सिनोनिम हो जाएगा, ठीक। अब इसमें आते हैं कि अपोजिट क्या जाएगा, अपोजिट टर्स जाएगा, क्योंकि टर्स का मतलब होता है टू द पॉइंट बताना, तो ये उसका एक्चुअल एंटोनिम चला जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्या कह रहा है, हिज क्लैंडेस्टाइन। ये CDS के किस में आया, 1 2022 में आया, और ये जिसने nda दिया है ये nda के 1 2023 में भी आया है। तो this is an important question for you, mark my words. इस तरह के क्वेश्चंस पे आपको बहुत ध्यान देना है जो CDS में भी रिपीट हो रहे हैं और nda में भी रिपीट हो रहे हैं। क्लैंडेस्टाइन का मतलब होता है कि बहुत ज्यादा पॉजिटिव वे में है या बहुत ज्यादा <clears throat> हिडन है, ठीक है, हिडन होना कोई चीज। तो हिडन सस्पिशियस, सस्पिशियस मतलब छुपे हुए थे उसके जो हिडन अफेयर्स थे, ठीक। तो हिडन का मतलब ये सिनोनिम चला जाएगा, ये भी सिनोनिम जा सकता है, ये भी सिनोनिम जा सकता है, लेकिन ये अकेला जो है वो एंटोनिम जाएगा। तो आपको तीन सिनोनिम मिल गए और एक एंटोनिम मिल गया। कॉन्स्पिशियस का मतलब होता है जो चीज डिटरमाइंड है, जो चीज पहले से नोन है, ठीक है, यानी कि ये चीज नोन है, ठीक। अब आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, last but not the least, some animals are sorry some animals live in dormant. Again फिर से बार बार, मैं तो बार बार बोलूंगी ताकि आपको एक बार के लिए रट जाए चीजें। nda में आ चुका है ये और CDS में भी पूछा गया है, तो CDS में पूछा गया है, nda में भी आ चुका है। That means this is an important question for you people. और डॉर्मेंट मतलब होता है कोई चीज जो एकदम शांत पड़ी है, आलस में पड़ी है, लेजीनेस के सेंस में जा सकता है, ठीक है। तो लेजी सेंस में जाएगा तो इसमें देखो जो इनर्ट है वो सिनोनिम हो जाएगा, जो लेटेंट यानी छुपा हुआ है वो भी सिनोनिम हो जा सकता है काफी हद तक। स्लगिश कोई मतलब नहीं बनता, ठीक। Answer will be active because इसमें हमसे अपोजिट पूछा गया और ये वर्ड एक नेगेटिव है जिसका आंसर पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। पॉजिटिव हो गया, आंसर खत्म। दस क्वेश्चन कर लिया खुशी खुशी। अब इसी तरह रोज रेगुलर रहो, छह दिन की बात है, कोर्स खत्म हो जाएगा, वोकैब फिनिश हो जाएगी। इतनी डाइवर्स वोकैब है, ऐसे भी नहीं पढ़ पाओगे। एटलीस्ट छब्बीस दिन का सिंसियरली देख लोगे तो कम से कम 95 to 97% question paper आप करके आओगे। I can challenge you, okay. तो तब तक अब कहानी कथा खत्म। Now let's end the session and now with all the blessings. जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।